चीज तो क्या डिस्कस करनी है और अपने को कि ना तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि आप लोग जैसे बता रहे हो कि बहुत सारी तैयारी में दिक्कतें हैं कि टेस्ट सीरीज नहीं लगाई, किसी बच्चे ने प्रैक्टिस नहीं किया और डिजायर्ड रिजल्ट कहीं ना कहीं आपको मिल नहीं पाया। तो उस बारे में चर्चा करेंगे कि ओवरऑल क्या कंपोनेंट्स होते हैं, किस तरह का आपका स्ट्रेटेजी होना चाहिए। उसके बाद जो भी आपकी पर्सनल इश्यूज हैं कि कोई बच्चा जॉब के साथ तैयारी कर रहा है, कोई कॉलेज के साथ तैयारी कर रहा है, किसी का अच्छा स्कोर नहीं है, किसी ने टेस्ट सीरीज नहीं लिया है, उन सब चीजों पे बात करेंगे। तो यार देखो, जब आप लोग तैयारी शुरू करते हो तो क्या होता है ना, स्टार्टिंग में हमारे पास मोटिवेशन बहुत होता है कि यार हम लोग तैयारी करने जा रहे हैं, हम लोग एग्जाम निकालेंगे, इस बार तो कुछ करना है लाइफ में। लेकिन क्या होता है कि जब हमें डिफिकल्टीज फेस होना शुरू होती है, जब रियलिटी हमको समझ आने लग जाती है ना कि यार मेहनत करनी पड़ेगी, दिन रात इसमें लगना पड़ेगा, कई बार हो सकता है कि आप बहुत मेहनत करो फिर भी रिजल्ट आपके अकॉर्डिंग ना आए, तो वहां से हम लोग डीमोटिवेट होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहली चीज तो देखो, हमें क्या सीखनी चाहिए तैयारी के अंदर कि कोई भी कॉन्सेप्ट, कोई भी चीज ऐसी नहीं होती जो कि डिफिकल्ट है। बस फर्क क्या होता है, कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं जो कि बहुत जल्दी समझ आ जाते हैं, जो कि बहुत जल्दी मास्टर हो जाते हैं, और वहीं कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे होते हैं which will always take a certain amount of time. हो सकता है यार आप जैसे नेटवर्क पढ़ रहे हो, नेटवर्क आप लोगों ने एक महीने में कवर कर लिया, वहीं मशीन होगा, मशीन हो सकता है दो महीने ले जाए। नेटवर्क में हो सकता है आपका अस्सी परसेंट एक्यूरेसी हो, वहीं मशीन में आकर के वो चालीस परसेंट तीस परसेंट पे आकर के गिर जाए। तो that is the nature of subject, that is the nature of preparation also. तो ऐसा होगा, डिफिकल्टीज आएंगी। और यार देखो, अगर डिफिकल्टी नहीं आ रही होती तो हर बच्चा ही निकाल लिया होता गेट रैंक, हर बच्चा ही पी एस यू के अंदर बैठा होता, एक बढ़िया सी आई I T के अंदर बैठा होता। चीजें डिफिकल्ट है इसीलिए तो कुछ लोग ही कर पाते हैं, सारे लोग क्यों नहीं कर पाते हैं। तो डिफिकल्टी आ रही है, इसका मतलब है कुछ तो यार लाइफ में सही कर रहे हो। अगर सब चीजें इजी लग रही है ना कि यार ये तो एकदम हो जाएगा एकदम हो जाएगा, तो टीचर गलत बता रहा है तुमको, या तो तुम गलत रास्ते पे ही चल रहे हो। क्योंकि अगर कोई रास्ता ऐसा है कि जो कि बहुत ऊंची मंजिल तक आपको लेके जा सकता है ना, तो वो रास्ता टफ होगा, ऐसा तो जरूर होगा। दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं है कि बहुत अच्छी चीज है और उसका रास्ता भी आसान हो, क्योंकि जो चीज बहुत अच्छी है उसको बहुत सारे लोग डिजायर करते होंगे, और बहुत सारे लोग डिजायर करेंगे, कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, डिफिकल्टी तो आनी आनी है। तो डिफिकल्टी से घबराओ मत, डिफिकल्टी को एज अ फीडबैक लो कि यार ये मतलब है कि हम लोग सही रास्ते पे चल रहे हैं और इसको ओवरकम कर लेंगे, आज नहीं तो कल कर लेंगे, लेकिन we will be able to overcome it. तो दूसरा क्या होता है ना, देखो यार हम लोग बहुत ज्यादा रिलाई करते हैं मोटिवेशन के ऊपर, है ना, कि यार मोटिवेशन नहीं आ रहा है, आज मन नहीं हो रहा है, आज हमें मोटिवेशनल वीडियो देख लेना चाहिए यूट्यूब पे जाकर के, तो we will get motivated. लेकिन ये सब मोटिवेशन बहुत शॉर्ट टर्म लास्ट करता है। आज आपने एक मोटिवेशनल वीडियो देखा, एकदम खून खोल के आज बैठ गए किताब खोल करके आज तो कुछ करके ही मानेंगे, दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, चौथे दिन फिर वहीं पे जीरो। लेकिन क्या होता है कि अगर आपको कुछ लाइफ में अचीव करना है तो उसका पावर होता है शेड्यूल में, रूटीन में।
अगर आप किसी चीज को अपना रूटीन बना लोगे ना और कंसिस्टेंटली करते रहोगे, एकदम शिद्दत से उस चीज को करते रहोगे, तो आपको बिल्कुल अचीवमेंट मिलेगा। अब जैसे देखो, मैं जब से अनअकैडमी से जुड़ा हूँ पिछले तीन साल से, मेरा मूड हो या नहीं हो, मुझे नींद आ रही हो या नहीं आ रही हो, मैं डेली सात बजे लाइव रहता हूँ अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे। और ऐसा क्यों कर पा रहा हूँ? क्योंकि मेरा रूटीन है, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मुझे उतना करना ही है। अगर मैं मोटिवेशन पे चला जाऊँ यार साल भर पढ़ाने का, तीन सौ पैंसठ दिन पढ़ाने का मोटिवेशन कहाँ से आएगा? आ ही नहीं सकता। एक ना एक दिन मुझे भी लगेगा ब्रेक लेते हैं, आज ऑफ लेते हैं, आज रहने देते हैं। तो वैसा बिल्कुल सबको फील होता है, हर इंसान को फील होता है, लेकिन आप रूटीन पे भरोसा करो। और रूटीन ऐसा होना चाहिए ना which has a breathing space. अब बहुत से बच्चे रूटीन बनाते हैं, एक दिन बहुत जोश में आज रूटीन बनाया, ऐसा रूटीन बनाया कि चौबीस घंटे पढ़ रहे हैं, सातों दिन पढ़ रहे हैं। वो सुनने में बड़ा अच्छा लगता है, बहुत लोग कहेंगे यार क्या बात है, इतनी मेहनत कर लेगा तू, लेकिन इतना हो नहीं पाता है। तो थोड़ा सा ब्रीथिंग स्पेस होना चाहिए कि कभी आप लोग थोड़ा चिल कर पाओ, थोड़ा मूवीज देख पाओ, या थोड़ा फ्रेंड्स से इंटरेक्ट कर पाओ, कहीं आना है जाना है घूमना है, वो सब चीजें भी कर पाओ, क्योंकि ये सारी चीजें आपको वापस से मोटिवेशन देती है कुछ और करने का या पढ़ाई पे ध्यान देने का। तो मेरा क्या रहता है, जैसे यार देखो मैं सिक्स डेज बहुत हेक्टिक शेड्यूल फॉलो करता हूँ, लेकिन सेवेंथ डे फिर मैं काम नहीं करूंगा। संडे मेरे लिए फ्री है, संडे मेरे को जो भी करना है, मूवी देखना है, रेस्ट करना है, सब कुछ करूंगा। तो अगर आप ब्रीदिंग स्पेस नहीं रखोगे अपने शेड्यूल के अंदर तो शेड्यूल आपको बहुत ज्यादा डिप्रेस, बहुत ज्यादा डीमोटिवेट कर देगा। तो रूटीन बनाओ, रूटीन थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाओ और मेहनत ग्रेजुअली ही बढ़ाई जा सकती है। ऐसा नहीं होता कि डे वन आपने तैयारी का सोचा और आज से शेड्यूल बना लिया बारह बारह घंटे का और बारह बारह घंटे आप सस्टेन कर जाओ। दो घंटे तीन घंटे से चालू करो, ग्रेजुअली उसको बिल्ड कर लो। हो सकता है कोई बच्चे ऐसे भी हो जो कि दो घंटे भी लगातार नहीं बैठ सकते हैं, कोई बात नहीं, एक घंटे बैठो, आधे घंटे का ब्रेक ले लो, फिर एक घंटे बैठ जाओ। बस क्या है कि जितना आप कर सकते हो वहां से शुरू करो और खुद को चैलेंज करो। नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीक में खुद को चैलेंज करो, पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा, जितना आपने लिया उसका पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा या उसका पच्चीस परसेंट टाइम में अपना इंक्रीज कर लूंगा। और उसमें ना आपके माइंड और बॉडी को फील ही नहीं होगा। जिस आदमी को एक घंटे की आदत है उसके लिए सवा घंटा या एक घंटा दस मिनट कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। अगर उतना आप करते गए तो ग्रेजुअली आपका मोटिवेशन, आपका कॉन्सेंट्रेशन, सारी चीजें बढ़ती जाएंगी। अब
हेलो एवरीवन, तो बच्चों मैं आपके लिए एक अमेजिंग न्यूज लेके आया हूं। आपके पास मौका है Unacademy Subscription पे उनचास परसेंट तक की सेविंग करने का। कैसे? थर्टी फर्स्ट मार्च से हमारे बढ़ रहे हैं प्राइजेस, तो अभी है प्राइजेस मिनिमम, और मिनिमम प्राइजेस में भी हम आपको टेन नहीं ट्वेंटी परसेंट ऑफ दे रहे हैं। और यहीं तक क्यों रुके, हम आपको दे रहे हैं एक्सटेंशन ट्वेल्व मंथ्स पे टू मंथ्स एक्स्ट्रा और ट्वेंटी फोर मंथ्स पे फोर मंथ्स एक्स्ट्रा, जिससे होती है उनचास परसेंट सेविंग। इसीलिए इस मौके को ना गवाते हुए फटाफट अनअकैडमी का हिस्सा बने using the code Ankit E S E, और आप मेरे कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। अभी अभी मैंने एनालॉग का कोर्स स्टार्ट किया at morning six thirty A M till ten A M, तो आप लोग मेरे साथ एनालॉग कवर कर सकते हो, आप नेटवर्क मेरा रिकॉर्डेड देख सकते हो और आगे आने वाले सभी सब्जेक्ट्स को एंजॉय कर सकते हो। तो इस मौके को गवाओ मत, फटाफट से अनअकैडमी पे आओ using code Ankit E S E. Let's crack it.